तो यह एक बहुत अच्छा कोश्चन इसमें बायर का रजिस्टेंज पॉइंट फाइव ओम पर मीटर दिया है मतलब एच्वल में यह रजिस्टेंज जो है ना पर मीटर है मतलब यह यूनिट लेन्थ का रजिस्टेंज इस बाद पर ध्यान देना आपको इसको बेंड करके एक सर्कल बनाया गया उसकी सर्कल की जो रेडियस है यह रेडियस को पर यहां पर यहां पर यहां पर यह जैसे सब्सक्राइब यह वाला इसको अपन मुंन Rh1 2 एक बीच में रजिस्टेंग RM 3 तोल रजिस्टेंग को मिलाके 3 है अब आपको सबसे पहले इसका resistance की value निकालनी है R1 और R2 की value तो equal होगी ठीक है तो R1 की value क्या होगी आपको इसके लिए इसकी length चाहिए क्योंकि आपके पास resistance per unit length है अगर इसकी radius अपने x मानी है तो total circumference 2 pi r होगा तो आधा circumference होगा pi x तो यहाने इसका resistance अपने पास कितना आएगा 0.5 into pi x मतलब resistance per unit length into length अब यहाँ पर x भी एक मीटर है जो पने radius मानी है वो कितनी given है एक मीटर यहाँ put करेंगे तो यह resistance की value आएगी 0.5 pi मतलब यह आ रही है pi by 2 तो यह resistance हो जाएगा यह वाला resistance pi by 2 similarly यह भी हो जाएगा pi by 2 अब यह बीच का resistance r3 और बचा r3 तो इसकी लंबा ही actual में radius की double होगी मतलब 2x into 0.5 मतलब यह resistance जो है यह इसकी value जहाँ रखें 1 है ना तो 2 और 0.5 मिलके बन है याने x और x भी बन है तो बना जाएगा बनो तो अब आपके पास 3 resistance यहाँ पर हो जाते हैं ठीक हो तीनों parallel में हैं एक उपर वाला resistance एक नीचे वाला resistance और एक बीच का resistance तीनों रजिस्टेंश आपस में parallel में connected हैं उपर वाले resistance की value है pi by 2 सबसे नीचे वाले की πाई बाई 2 और बीच वाले resistance की value हो बनों, ठीक है? तीनों का parallel combination आपको solve करना है तो यह आजाएगा 1 upon pi by 2 तो इसमें से 2 पर चला जाएगा pi यहाँ आजाएगा plus इसका भी यह हो जाएगा 2 upon pi और last वाले का 1 upon 1 इन सब का LCM आजाएगा pi यहाँ पर जाएगा 2 plus 2 और यहाँ पर आजाएगा plus pi जहन रखें यह 1 upon r equivalent के equal है अभी इसका reciprocal करना बाकी है तो reciprocal आप करेंगे तो answer आएगा pi upon pi प्लस 4 इस तरीके से आप solve कर सकते हैं यह अच्छा question है